दोस्तों, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कोई कॉल आ रहा है लेकिन कोई नंबर नहीं दिख रहा है और उठाने का कॉल तरीका भी चेंज हो गया है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप अपने फ़ोन में कुछ इस प्रकार का ट्रिक लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि जब भी किसी का पर्सनली फ़ोन आए तो उसका जो मोबाइल नंबर है, उसका जो नाम है, वह स्क्रीन पर ना शो हो और कॉल बटन हमारा ऐसा हो जाए कि उस पर एक पासवर्ड लग जाए और जिस तरीके से हम उसे उठाना चाहें सिर्फ उसी तरीके से सिर्फ हम उस फ़ोन को उठा सकें, कोई दूसरा व्यक्ति फ़ोन को ना उठा पाए, तो आज की इस video को मिस मत कीजिएगा। यह ट्रिक उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है जिनका गर्लफ्रेंड का फ़ोन आता रहता है और वह अपने फ़ोन को घर में कहीं भी रख देते हैं और उसी समय उनके घर का कोई सदस्य उस कॉल को उठाने की कोशिश करता है और उठाकर वह यह समझ जाता है कि यह किसी लड़की का फ़ोन है। तो अब ऐसे लोग इस ट्रिक को अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं। कोई भी व्यक्ति उनकी गर्लफ्रेंड के फ़ोन को उठाने की कोशिश करेगा तो वह कॉल नहीं उठाएगा और ना ही स्क्रीन पर कोई नंबर शो होगा और ना ही किसी का नाम शो होगा और पता ही नहीं चलेगा कि आखिर कॉल आया किसका था। तो दोस्तों, यदि इस तरीके की जानकारी आप जानना चाहते हैं तो इस video को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखते रहिए। तो दोस्तों, जैसे मैंने विश करते हुए करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है विनोद और आप देख रहे हैं YouTube channel technical branch.
दोस्तों, इस ट्रिक को यूज करने के लिए सबसे पहले आप इस video को यहाँ से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ यहाँ पे शेयर का बटन है, इस शेयर के बटन से अपने दोस्तों में इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल Technical Branch को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसी के बगल में एक छोटी सी प्यारी सी घंटी का बटन है, इस घंटी के बटन पर आपको क्लिक कर कर ऑल के ऊपर में क्लिक कर देना है ताकि हम जो भी video बनाएं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पे कमेंट बॉक्स है, इस कमेंट बॉक्स में आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक अच्छा सा कमेंट करना है, जैसे कि दोस्तों नाइस, ऑसम, या आप अपना नाम भी लिख सकते हैं ताकि दोस्तों हमें पता चल जाए कि आप हमारी video देखते हैं। और मैं आपके कमेंट को यहाँ से लाइक करता हूँ और यहाँ से दोस्तों हट देता हूँ। तो इतना सा छोटा सा काम आप हमारा प्लीज करें दोस्तों।
तो दोस्तों, इस ट्रिक को यूज करने के लिए आपको इस एप्लीकेशन को करना है इंस्टॉल। एप्लीकेशन को कहां से इंस्टॉल करना है सब कुछ इस video में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले सबसे पहले उसकी सेटिंग और किस तरीके से हम सारे परमिशन को ऑन करेंगे यह समझिए और किस तरीके से हम सेटिंग करेंगे वह आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस video को देखिए और पहले सीखिए, उसके बाद आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए। तो दोस्तों, जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको incoming call lock का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो सेटिंग दिखेगा, तो आपको सेटिंग पर टैप कर देना है।
जैसे सेटिंग पर टैप करेंगे तो दोस्तों इस एप्लीकेशन के परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देना है और बैक हो जाना है और फिर बैक हो जाना है और फिर सेटिंग पर टच करना है। जैसे सेटिंग पर टच करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर वह एप्लीकेशन दिखेगा। इसके एप्लीकेशन के सेटिंग को आपको यहाँ से ऑन कर देना है। करने के बाद में यहाँ पर इस बॉक्स पर टिक करना है और यहाँ से दोस्तों ओके कर देना है और दोस्तों सिंपली आपको यहाँ से बैक हो जाना है। जैसे दोस्तों बैक हो जाते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस फिर आएगा। फिर इस बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देते हैं यहाँ पर आपको ऐसा इंटरफेस आएगा। तो जब सबसे जो नीचे लिखा हुआ है कॉल बटन मोड, जो चौथे नंबर पाँचवें नंबर पे है, जो सबसे पाँचवें नंबर पर नीचे में कॉल बटन मोड है, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो इसको ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये देखिए कुछ आपको डेमो दिखा रहा है। यहाँ यह एक लॉक है। जी हाँ दोस्तों, यह एक लॉक है। चाहे तो आप अपने इस फ़ोन को ऊपर नीचे लगा सकते हैं, इधर उधर लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको कैसे लॉक लगाना है। ये देखिए एक बार मैंने इसको इधर खींचा, यहाँ पर देखिए टिक लग गया। फिर इस फ़ोन को मैंने इधर खींचा, आपकी मर्जी है जैसे भी लगाइए। उसके बाद फिर आपको इसी इसी तरीके से खींचना है। ये देखिए मैंने इधर खींचा, फिर इधर खींचा, देख सकते हैं कि लॉक लग गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है तो आपको इस नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको टेस्ट करने के लिए कहता है, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हो गया, यानी कि जब भी आपका कॉल आएगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे ना मोबाइल नंबर दिखेगा और ना ही दोस्तों यहाँ पर किसी का नाम दिखेगा। अब हम गलत पासवर्ड मान लीजिए डालते हैं, कुछ इस प्रकार का पासवर्ड डालते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या लिख रहा है, रॉन्ग। अब मैं कुछ इस प्रकार का पासवर्ड गलत डालता हूँ तो रॉन्ग लिख रहा है। अब मैं राइट पासवर्ड डालता हूँ, देखिए एक बार इधर एक बार इधर। अब मैं जैसे राइट पासवर्ड डाला तो देख सकते हैं कि हमारा कॉल रिसीव हो गया और सामने ये भी दिख जाएगा कि किसका फ़ोन था और किसका किस नाम से फ़ोन आ रहा है, और आप अपने कॉल को इस ग्रीन बटन से उठा सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही कमाल की ट्रिक है, इस ट्रिक को आप ज़रूर लगाइए, ज़रूर सीखिए, क्योंकि यदि आप इस कॉल बटन के बारे में जान जाते हैं तो दोस्तों ऐसा होगा कि जब भी आप अपनी गर्लफ्रेंड का या कुछ ऐसे ख़ास लोग का फ़ोन यदि आपके फ़ोन पर आएगा और आप अपने फ़ोन को घर में कहीं रख कर कहीं चले जाएंगे, उसी वक्त कॉल आ जाएगा, तो आपके घर का कोई भी सदस्य यदि आपके फ़ोन को उठाता भी है तो ना तो उसका नाम शो होगा, ना ही मोबाइल नंबर शो होगा, और वह कॉल उठाने की कोशिश करेगा तो कॉल उठेगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ तो पासवर्ड डाला हुआ है, वह कॉल सिर्फ आप ही उठा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको इस फ़ोन में इस तरीके की सेटिंग कर कर आप यह काम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों चेंज पासवर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज मोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, फिर कॉल बटन पर जाना है और अपने पासवर्ड को आप चेंज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही आसान ट्रिक है। अब मैं आपको इस एप्लीकेशन का नाम भी बता ही देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यही एप्लीकेशन है जिसका नाम है chuchgram incoming call lock and app lock.
इस एप्लीकेशन का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, नहीं तो प्ले स्टोर से भी जाकर बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि video बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। video पसंद आई है तो video को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, मिलेंगे नेक्स्ट video में। आपका दिन शुभ हो।